Welcome to civil services study. देखिए, आज हो गई है डेट 8 मई 2020 और इस टेस्ट में हम फोकस करने वाले हैं 16 इम्पोर्टेंट एमसीक्यू पर, जो होंगे जनरल साइंस के, मतलब विज्ञान के प्रश्न होंगे और उनमें भी फोकस होगा मानव स्वास्थ्य और रोग पर। चलिए स्टार्ट करते हैं। यूपीएससी सिविल सेवा में पूछे जाते हैं जनरल साइंस के प्रश्न। तो प्रश्न क्रमांक संख्या एक क्या है? विडाल परीक्षण का संबंध किस रोग से है? एड्स, मलेरिया, कैंसर या फिर टाइफाइड। किससे है विडाल परीक्षण का संबंध? तो देखिए, एड्स से नहीं है, मलेरिया से नहीं है, कैंसर से नहीं है, ये किससे है? टाइफाइड से। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. तो देखिए, टाइफाइड ज्वर की पुष्टि जो है वो विडाल परीक्षण के द्वारा की जाती है। टाइफाइड एक बैक्टीरिया जनित रोग है जो साइल साल्मोनेला टाइफी नामक बैक्टीरिया से होता है। क्वेश्चन नंबर टू है, निम्नलिखित में से कौन से मानव में होने वाले जीवाणु जनित रोग हैं? इनमें से कौन से बैक्टीरियल डिसीज़ हैं? डिप्थीरिया, पोलियो, मलेरिया, अतिसार पेचिस मतलब डाइसेंट्री। तो देखिए, यहाँ जो पोलियो है ये तो वायरस से होता है, तो दो को एलिमिनेट कर दीजिए, जहाँ जहाँ दो वो नहीं होगा, सारा का सारा निकल गया अपना आंसर। डिप्थीरिया बैक्टीरिया से होता है, मलेरिया जो है वो प्रोटोजोआ से होता है, और अतिसार पेचिस मतलब डाइसेंट्री जो है ये भी बैक्टीरिया से होता है। तो एक और चार हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इस तरह से भी एलिमिनेट करके बहुत सारे प्रश्नों के आंसर निकल जाते हैं यूपीएससी में। तो देखिए, मानव में होने वाले कुछ जीवाणुवीय रोग या जीवाणुजनित रोग जैसे टाइफाइड है, न्यूमोनिया है, अतिसार पेचिस, प्लेग, डिप्थीरिया और जो कैंसर रोग है वो वायरस के कारण होता है, और पोलियो भी वायरस के कारण होता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, न्यूमोनिया रोग के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। ये एक विषाणु जनित रोग है। इस रोग में मानव शरीर का श्वसन तंत्र संक्रमित हो जाता है और यह एक संक्रामक रोग है, कंटेजियस डिसीज़ है। तो न्यूमोनिया जो है अभी एक्सप्लेनेशन में था, तो वायरस जनित थोड़ी है, बैक्टीरिया जनित रोग है। एलिमिनेट कर दीजिए एक को, जहाँ जहाँ एक वो नहीं होगा। तो इस रोग में मानव शरीर का जो है वो स्वतंत्र तंत्र संक्रमित हो जाता है न्यूमोनिया में। दूसरा वाला करेक्ट है, यह एक संक्रामक रोग है, बिल्कुल ये भी करेक्ट है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दो और तीन। तो देखिए, पहला कथन जो है वो गलत है। मानव में न्यूमोनिया रोग के लिए स्ट्रेप्टोकोकस न्यूमोनी और हीमोफिल्स इन्फ्लुएंजी जैसे बैक्टीरिया उत्तरदायी हैं, जीवाणु उत्तरदायी हैं। दूसरा कथन सत्य है क्योंकि न्यूमोनिया रोग के जीवाणु नाक और श्वसन पथ को संक्रमित करते हैं। सामान्य जुकाम के अभिलक्षण हैं जैसे नेज़ल कंजेशन और आंत्रस्राव, कंठदाह, स्वर रुक्षता मतलब फटी हुई आवाज़ आना, कोमा खांसी आना, सिर दर्द, थकावट आदि जो प्रायः तीन से सात दिन तक रहते हैं इसमें। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित में से कौन सा प्लाज्मोडियम नामक प्रोटोजोआ से होता है? प्लाज्मोडियम नामक प्रोटोजोआ से होने वाला रोग कौन सा है इसमें? देखिए टीबी तो बैक्टीरिया से होता है, कोलेरा पोलियो वायरस से होता है, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। जो मलेरिया है वो मादा एनाफिलीज से होता है, जो प्लाज्मोडियम है। तो देखिए मानव में कुछ रोग प्रोटोजोआ से भी होते हैं। मलेरिया जिसे मनुष्य कई सालों जिससे मनुष्य कई सालों से लड़ता आ रहा है, प्लाज्मोडियम नामक बहुत ही छोटे प्रोटोजोआ के द्वारा होता है। और प्लाज्मोडियम की विभिन्न जातियाँ कौन-कौन सी हैं? प्लाज्मोडियम वाइवैक्स हो गया और प्लाज्मोडियम मेलेरियाई हो गया, प्लाज्मोडियम कैल्सीफेरम हो गया। अब देखिए विभिन्न प्रकार के मलेरिया के लिए उत्तरदायी हैं और इनमें से प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम, प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम द्वारा होने वाला दुर्दम सबसे गंभीर और यह घातक भी हो सकता है। तो इनमें सबसे जो खतरनाक है वो कौन सा है? प्लाज्मोडिया या प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम। नंबर फाइव है, मलेरिया के संबंध में कौन सा गलत है? इनमें से तीन स्टेटमेंट है। मलेरिया रोग संक्रमित मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से होता है। जब संक्रमित मादा एनाफिलीज मानव को काटती है तो प्लाज्मोडियम जीवाणु स्पोरोजोइट्स के रूप में मानव शरीर में घुस जाते हैं और मलेरिया परजीवी को अपना जीवन चक्र पूरा करने के लिए मनुष्य और मच्छर दो परपोषियों की आवश्यकता पड़ती है। देखिए यहाँ तो सारे के सारे स्टेटमेंट करेक्ट लग रहे हैं, तो गलत तो कोई है नहीं, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई भी गलत नहीं है। तो देखिए उपरोक्त तीनों के तीनों कथन जो है वो सत्य हैं। मलेरिया रोग के लिए प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ जिम्मेदार है। जब संक्रमित मादा एनाफिलीज मानव को काटती है तो प्लाज्मोडियम जीवाणु स्पोरोजोइट्स के रूप में मानव शरीर में घुस जाते हैं और मानव शरीर को प्रभावित करते हैं। प्रारंभ में मलेरिया परजीवी जो है वो यकृत में अपनी संख्या बढ़ाते हैं और फिर लाल रुधिर कणिकाओं पर आक्रमण करते हैं, जिससे लाल रक्त कणिकाएं फट जाती हैं और मलेरिया परजीवी को अपना जीवन चक्र पूरा करने के लिए मनुष्य और मच्छर दो परपोषियों की आवश्यकता होती
तथा उनसे होने वाले रोगों के संबंध में जो है इनमें से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? कवक या फंगस के सामने लिखा है दाद या रिंगवर्म, कृमि या हेलमिन्थीस के सामने लिखा है हाथी पांव या फाइलेरिया, विषाणु या वायरस के सामने लिखा है एड्स।
तो देखिए ये तो सबको पता होगा, जो एड्स होता है, एचआईवी होता है, वो वायरस के कारण होता है। करेक्ट है तीसरा वाला स्टेटमेंट, क्योंकि थर्ड करेक्ट है तो ये तो हो नहीं सकता क्योंकि हमको सही सुमेलित ढूंढना है। फंगस या फिर फंजाई या कवक के द्वारा दाद या रिंगवर्म होता है, ये भी सही है। और हाथी पाँव या फाइलेरिया या फाइलेरियासिस एक कृमि के द्वारा होता है, हेलमिन्थीस के द्वारा होता है। तो सारे के सारे तो करेक्ट नहीं है, डी हो जाएगा इसका आंसर। तो देखिए विभिन्न परजीवियों एवं उनसे संबंधित रोगों के संबंध में तीनों के तीनों कथन जो हैं वो सही सुमेलित हैं। माइक्रोस्पोरम और ट्राइकोफाइटान और एपीडर्मोफाइटान आदि वंश के अनेक कवक जो हैं वो दाद या रिंगवर्म के लिए उत्तरदायी हैं। दाद आमतौर पर मिट्टी से या संक्रमित व्यक्तियों के तौलियों से, कपड़ों से या कंघे से, कंघे तक से, कंघे तक के प्रयोग से जो है वो हो जाता है। बुचुरेरिया सही सरने, बुचुरेरिया सरने फाइलेरियाई कृमि है, जिसके कारण अंगों में प्रायः अधपाद की लसिका वाहिकाओं मतलब लिम्फेटिक, लिम्फेटिक वेसल्स में धीरे धीरे बढ़ने वाला दीर्घकालिक शोथ हो जाता है। ये कृमि इन अंगों में कई वर्षों तक रहते हैं। यह जो रोग है वो हस्तीपाद या हाथी पाँव या फिर एलिफेसियसिस अथवा फाइलेरिया या फाइलेरियासिस कहलाता है। ये प्रश्न U S S C C G L का फेवरेट है, बहुत बार पूछा गया है S S C C G L C H S L के एग्ज़ाम में। मतलब इतना लाइन ही है कि फाइलेरिया या फाइलेरियासिस रोग किससे होता है, तो ये जो होता है ना, ये होता है कृमि से, मतलब हेलमिन्थीस से होता है। अगर चार ऑप्शन दे दिए जाएं, वायरस से होता है, बैक्टीरिया से हो, कवक से होता है, कृमि से होता है, किससे होता है, तो कृमि से होता है ये, हेलमिन्थीस से। क्वेश्चन नंबर सेवन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना है कि इनमें से कौन सा सही है। देखिए मानव शरीर में अंग प्रत्यारोपण मतलब ट्रांसप्लांट के लिए किसी भी दाता के अंग का प्रयोग किया जा सकता है। अंग प्रत्यारोपण कराने के बाद रोगी को शेष अपने बचे जीवन भर प्रतिरक्षा निरोधक लेने पड़ते हैं। देखिए ऐसे तो किसी का ट्रांसप्लांट होगा नहीं अंगों का। अंग ट्रांसप्लांट करने के लिए तो ऊतक भी मिलाना ज़रूरी है कोशिकाओं का, दोनों का, दोनों के शरीर का, और ब्लड ग्रुप एक जैसे होने चाहिए। तो पहला तो गलत है, बाकी दूसरा करेक्ट है। एक बार ऑर्गन यदि ट्रांसप्लांट कराता है रोगी कोई भी, तो अपना जो उसका शेष बचा जीवन है उसमें जीवन भर उसको प्रतिरक्षा निरोधक लेने पड़ते हैं। तो दूसरा करेक्ट है बस। तो देखिए कथन एक गलत है, दूसरा सही है। नेत्र हो गया मतलब आई का, वृक्क हो गया मतलब किसका, क्या बोलते हैं वृक्क को, किडनी।
यकृत हो गया मगर मतलब लीवर, और हृदय हो गया मतलब हार्ट। जैसे अंग संतोषजनक रूप से काम करना बंद कर देते हैं तो एकमात्र उपचार इनका प्रत्यारोपण मतलब ट्रांसप्लांट होता है, जिससे रोगी सामान्य जीवन जी सके। प्रत्यारोपण के लिए हर किसी दाता के अंग नहीं लिए जा सकते, क्योंकि वे शरीर के द्वारा देर सवेर नकार दिए जाएंगे। कोई भी निरोप या प्रतिरोप लेने से पहले ऊतक मिलान करना और रक्त मिलान अत्यावश्यक है। दोनों का ब्लड ब्लड ग्रुप जांचना और एक जैसा है तभी जो है ऑर्गन ट्रांसप्लांट होगा। इसके बाद भी रोगी को अपने शेष जीवन भर प्रतिरक्षा निरोधक मतलब इम्यूनोसप्रेसेंट लेने पड़ते हैं। शरीर जो है अपने और पराये में भेद करने में सक्षम होता है और कोशिका माध्य प्रतिरक्षा अनुरूप निरोप को अस्वीकृत करने के लिए उत्तरदायी है। तो शरीर जो है ना, ये बॉडी जो है, ये अपने पराये का भेद समझता है, इसलिए आवश्यक है ऊतक मिलान और ब्लड ग्रुप एक जैसे होना। ऐसे नहीं कि कोई भी ट्रांसप्लांट हो जाएगा, किसी भी दाता के अंग का प्रयोग किया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर एट है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? मानव शरीर में जो एलर्जी होती है वो मास्ट कोशिकाओं से हिस्टामिन और सीरोटोनिन जैसे रसायनों के निकलने के कारण होती है। मानव प्रतिरक्षा तंत्र में लसिकाभ अंग मतलब बोन मैरो, थाइमस कोमा ऊतक कोशिकाएं शामिल हैं। बिल्कुल करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, यहाँ पर सी हो जाएगा इसका उत्तर। तो देखिए उपरोक्त दोनों के दोनों कथन सत्य हैं। एलर्जी मास्ट कोशिकाओं से हिस्टामिन और सीरोटोनिन जैसे रसायनों के निकलने के कारण होती है। आधुनिक जीवन शैली के फलस्वरूप रोगों में सॉरी लोगों में प्रतिरक्षा घटी है और एलर्जनों के प्रति संवेदनशीलता बढ़ी है। मानव प्रतिरक्षा तंत्र मतलब इम्यून सिस्टम में बोन मैरो, थाइमस, ऊतक कोशिकाएं और घुलनशील अणु जैसे प्रतिरक्षी मतलब एंटीबॉडी शामिल हैं। प्रतिरक्षा तंत्र इस मायने में बेजोड़ है कि यह विजातीय प्रतिजनों को पहचानता है, इनके प्रति अनुक्रिया करता है और इन्हें याद रखता है। प्रतिरक्षा तंत्र एलर्जी प्रतिक्रियाओं, स्वयं प्रतिरक्षा रोगों और अंग प्रत्यारोपण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, एड्स के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार कीजिए। देखिए एड्स एक वायरस जनित रोग है जो मानव प्रतिरक्षा न्यूनता विषाणु के कारण होता है, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं human immuno deficiency syndrome. Correct है पहला वाला स्टेटमेंट। इस रोग से मानव शरीर का जो इम्यून सिस्टम है, प्रतिरक्षी तंत्र है, वो कमज़ोर पड़ जाता है, बिल्कुल पड़ जाता है। इस रोग के लिए जिम्मेदार वायरस आरएनए जीनोम को ढकने वाला आवरण होता है। करेक्ट है ये भी। अब गलत यहाँ पर पूछा है तो गलत तो कोई है नहीं इसमें, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं।
तो देखिए उपरोक्त सारे के सारे कथन सत्य हैं। एड्स का पूरा नाम एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम है। इस बीमारी के कारण मनुष्य का प्रतिरक्षा तंत्र कमज़ोर हो जाता है। प्रतिरक्षा तंत्र में न्यूनता व्यक्ति के जीवन काल में उपार्जित होती है और इस बात का संकेत है कि और ये इस बात का संकेत है कि न्यूनता कोई जन्मजात रोग नहीं है। एड्स एक विषाणु जनित रोग है जो मानव में एचआईवी मतलब ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस प्रतिरक्षा न्यूनता विषाणु के कारण होता है। एचआईवी वायरस के उस समूह में आता है जिसे रिट्रोवायरस कहते हैं, जिनमें आरएनए जीनोम को ढकने वाला आवरण होता है। क्वेश्चन नंबर दस है, कैंसर रोग के संबंध में नीचे दिए गए कथनों पर विचार करें। तीन तीन स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना है कि इनमें से कौन सा सत्य होगा। देखिए जो ट्यूमर है, ट्यूमर कैंसर कोशिकाओं की अनियंत्रित वृद्धि के कारण इकट्ठा की गई कोशिकाओं का भंडार है। ट्यूमर कोशिकाएं अत्यावश्यक पोषकों के लिए सामान्य कोशिकाओं से स्पर्धा करती हैं और उन्हें भूखा मारती हैं। शरीर में कैंसर का पता लगाने के लिए ऊतकों की बायोप्सी और हिस्टोपैथोलॉजिकल परीक्षण किया जाता है, मतलब ऊतक प्रकृति ऊतक विकृति परीक्षण किया जाता है। तो देखिए ट्यूमर क्या है, एक तरह से जो डब्ल्यूबीसी होती हैं उनका मल्टीपल हो जाना, ये छत्ता बन जाना, यही तो है ट्यूमर। अब क्या होगा, ये अनियंत्रित कोशिका इनकी आवश्यकता ही नहीं थी, ये बढ़ती जा रही हैं। अब इनको क्या होगा, सबसे ज़्यादा फूड कंज्यूम करेंगी या न्यूट्रिशन चूसेंगी, तो जो हमारी नॉर्मल सेल होती हैं उनको पोषक ही नहीं मिलेगा। पोषण मतलब वो तो अधूरी रह जाएंगी ना पोषण पाने से, तो वो क्या होता है, वो सूख जाती हैं, मर जाती हैं। तो इससे क्या होता है, इम्यून सिस्टम कमज़ोर पड़ता जाता है व्यक्ति का, और छोटे मोटे रोग भी असाध्य बीमारी का रूप ले लेते हैं। हाल ही में जो है बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेता एंड न्यूरो एंडोक्राइन ट्यूमर से उनका देहांत हो गया, जिनका नाम है इरफान खान। तो करेक्ट है पहला वाला स्टेटमेंट करेक्ट है, दूसरा वाला स्टेटमेंट भी करेक्ट है, तीसरा वाला स्टेटमेंट भी, तो डी हो जाएगा इसका उत्तर। तो देखिए उपरोक्त सभी कथन सत्य हैं। कैंसर कोशिकाएं अनियंत्रित तरीके से विभाजित होकर कोशिकाओं का भंडार इकट्ठा कर देती हैं, जिसे ट्यूमर कहते हैं। ट्यूमर दो प्रकार के होते हैं, एक तो सुदम और दूसरा दुर्दम। सुदम मतलब विनाइन ट्यूमर और दूसरा है मैलिग्नेट ट्यूमर। विनाइन ट्यूमर सामान्यतः अपने मूल स्थान तक सीमित रहते हैं, शरीर के दूसरे भागों में नहीं फैलते तथा इनसे मामूली क्षति होती है। दूसरी ओर देखें तो होते हैं मैलिग्नेट ट्यूमर, जो प्रचुरोद्भेदी कोशिकाओं का पुंज होता है, जो जो है नियोप्लास्टिक कोशिकाएं कहलाती हैं। ये बहुत तेज़ी से बढ़ती हैं और आसपास के सामान्य ऊतकों पर हमला करके उन्हें क्षति कर देती हैं। मतलब देखा जाए तो जो सुदम है मतलब विनाइन, मान लीजिए ये एक कोशिका यहाँ पर हो गया, यहीं थोड़ा हुआ, फिर थोड़ा उपचार कराने पर सही हो गया, लेकिन ये जो दुर्दम है, जो दुर्दम है मैलिग्नेट है, ये यहाँ हुआ, फिर इसका संक्रमण दूसरी कोशिकाओं में, दूसरी से तीसरी, चौथी, पांचवी, ऐसे ये विस्तार कर लेता है। इसलिए ये जो है ये संक्रामक होता है, हानिकारक हो जाता है शरीर के लिए और मृत्यु का कारण बन जाता है। अब देखिए, ट्यूमर कोशिकाएं सक्रियता से विभाजित और बाधित होती हैं, जिससे वे अत्यावश्यक पोषकों के लिए सामान्य कोशिकाओं से स्पर्धा करती हैं और उन्हें भूखा मारती हैं। ऐसे ट्यूमरों से ऐसे ट्यूमरों से उतरी हुई कोशिकाएं रक्त द्वारा दूर दराज स्थलों पर पहुंच जाती हैं और जहां भी ये जाती हैं नए ट्यूमर बनाना प्रारंभ कर देती हैं। शरीर में कैंसर का पता लगाने के लिए ऊतकों की बायोप्सी और हिस्टोपैथोलॉजिकल परीक्षण किया जाता है, मतलब ऊतक विकृति परीक्षण। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, एड्स की बीमारी का पता लगाने के लिए किस परीक्षण या कौन सा टेस्ट किया जाता है, इनमें से बताइए। बायोप्सी तो चलिए कैंसर के लिए हो गई, सिटी स्कैन तो बहुत सारी चीज़ों के लिए किया जाता है, बिडाल हो ही गया है टाइफाइड के लिए, तो एलिसा टेस्ट किया जाता है एड्स की बीमारी का पता लगाने के लिए। तो देखिए, एड्स के लिए व्यापक रूप से काम में लाया जाने वाला नैदानिक परीक्षण एंजाइम संलग्न प्रतिरक्षा रोधी आमापन ELISA, ELISA enzyme linked immunosorbent assay है इसका पूरा नाम। क्वेश्चन नंबर बारह है, धूम्रपान से शरीर के रक्त में किसकी मात्रा बढ़ जाती है? धूम्रपान से शरीर के रक्त में कार्बन मोनोऑक्साइड मतलब सीओ की मात्रा जो है वो बढ़ जाती है। तो देखिए, धूम्रपान से रक्त में कार्बन मोनोऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है और हीम आबद्ध ऑक्सीजन, होम बाउंड ऑक्सीजन की सांद्रता घट जाती है। इसके कारण शरीर में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, जिन रोगियों में शल्य चिकित्सा या शल्य क्रिया या सर्जरी हुई होती है उन्हें पीड़ाहार के रूप में क्या दिया जाता है? पीड़ाहर क्या होता है? पीड़ा हरने वाला क्या चीज़, मतलब जो आपके दर्द को कम कर दे, दर्द को हर ले, या अगर दर्द हो तो उसका पता ना चले, तो कोकीन, एस्प्रिन, हीरोइन, मॉर्फिन क्या दी जाती है? एस्प्रिन से तो काम चलेगा नहीं, मॉर्फिन सही है, इसका आंसर डी हो जाएगा। तो देखिए, मॉर्फिन एक बहुप्रभावी शामक मतलब सेडेटिव और पीड़ाहर है, इसलिए जिन रोगियों की शल्य क्रिया मतलब सर्जरी हुई है उनके लिए यह बहुत ही उपयोगी होती है। नंबर फोर्टीन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर, बताना है कि कौन सा सही है। मानव शरीर में टाइफाइड ज्वर एक जीवाणु जनित रोग है। टाइफाइड रोग द्वारा मानव शरीर का यकृत संक्रमित होता है।
देखिए जीवाणु जनित है टाइफाइड, साल्मोनेला टाइफी से होता है, और दूसरा वाला गलत है क्योंकि यकृत मतलब लीवर को संक्रमित नहीं करता, ये आपकी आंत पे जो है प्रभाव डालता है, आंत को संक्रमित करता है, तो केवल एक हो जाएगा इसका आंसर। तो कथन एक सत्य है, साल्मोनेला टाइफी नामक जीवाणु से मानव में टाइफाइड ज्वर होता है। यह रोगजनक आमतौर पर कैसे होगा? दूषित भोजन करने से, दूषित पानी पीने से होता है। और इसमें क्या होता है, जो जीवाणु है वो आपकी आंत में घुस जाता है और वहाँ से रक्त द्वारा शरीर के अन्य अंगों में पहुँच जाता है। इस रोग के गंभीर मामलों में आंत में छेद होना और बाद में मृत्यु हो जाना है। अब देखिए इस रोग के कुछ सामान्य लक्षण क्या हो सकते हैं? लगातार उच्च ज्वर आना, कमजोरी आना, आमाशय में पीड़ा, कब्ज, सिर दर्द, भूख ना लगना इत्यादि। तो बैक्टीरिया से होता है टाइफाइड और लीवर को नहीं बल्कि आपकी आंत को जो है इंटेस्टाइन को ये फोकस करता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, रुधिर परिसंचरण तंत्र की खोज किसने की है? रुधिर परिसंचरण तंत्र की खोज की है विलियम हार्वे ने। एक प्रश्न पूछा जाता है ब्लड ग्रुप की खोज किसने की है? रुधिर परिसंचरण तंत्र और रुधिर वर्ग दो अलग अलग बातें हैं। तो रुधिर वर्ग खोजा है मतलब ब्लड ग्रुप खोजा है, जैसे किसी का ए है, किसी का बी है, किसी का ए बी है, किसी का ओ है, ये खोजा है कार्ल लैंडस्टीनर ने। और रुधिर परिसंचरण तंत्र खोजा है विलियम हार्वे ने। तो रुधिर परिसंचरण तंत्र की खोज विलियम हार्वे के द्वारा की गई है तथा रुधिर वर्ग की खोज कार्ल लैंडस्टीनर के द्वारा की गई है। याद रखिएगा, दोनों अलग अलग बातें हैं ये। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। कथन है, कारण है, व्याख्या करेगा तो ये होगा, व्याख्या नहीं करेगा दोनों सही होंगे तो ये होगा, कोई एक गलत होगा सही होगा ये होगा, इन दोनों में से। अधिकांश परजीवी यानी पैरासाइट रोगजनक होते हैं। परजीवी या पैरासाइट परपोषी मतलब होस्ट के भीतर या उसके ऊपर रहकर उसे क्षति पहुंचाते हैं। अधिकांश पैरासाइट रोगजनक होते हैं, क्यों होते हैं? क्योंकि परजीवी परपोषी होस्ट के भीतर या ऊपर रहकर उसे क्षति पहुंचाते हैं। तो कथन सही है, कारण भी सही है तथा कारण कथन की सही व्याख्या भी करता है, तो ये हो जाएगा इसका उत्तर। तो अधिकांश परजीवी या पैरासाइट जैसे बैक्टीरिया हो गया, वायरस हो गया, कवक हो गया, प्रोटोजोअन हो गया, कृमि मतलब हेलमिन्थीस हो गया आदि मनुष्य में रोग पैदा करते हैं। इसलिए अधिकांश परजीवी या पैरासाइट रोगजनक होते हैं क्योंकि ये परपोषी होस्ट के भीतर या उसके ऊपर रहकर उसे क्षति या हानि पहुंचाते हैं। रोगजनक हमारे शरीर में कई तरह से प्रवेश कर सकते हैं एवं अपनी संख्या में वृद्धि कर हमारी आवश्यक, हमारी सामान्य आवश्यक क्रियाओं में बाधा पहुंचाते हैं। रोगजनकों के लिए आवश्यक है कि वे परपोषी के भीतरी वातावरण के अनुसार अपने को अनुकूलित कर सकें। तो ये जनरल साइंस के सिक्सटी इंपॉर्टेंट प्रश्न थे, अच्छे से इसका रिवीजन कर लीजिएगा कम से कम दो से तीन बार, तभी आपको याद रहेगा।
धन्यवाद।